तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारे जर्नल एंट्री का फॉर्मेट होता है। इस तरीके से हमें एक टेबल बनाना होता है जिसके अंदर सबसे पहले आप डेट लिखोगे, उसके बाद आप पर्टिकुलर लिखोगे, उसके बाद आप एलएफ लिखोगे, एलएफ का मतलब होता है लेजर फोलियो, उसके बाद आप डेबिट रुपीस लिखोगे, उसके बाद आप क्रेडिट रुपीस लिखोगे और ऊपर लिखा जाएगा हमारा जनरल। अब इन जर्नल एंट्रीज को इस फॉर्मेट के अंदर किस तरीके से लिखा जाता है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम अपनी पहली एंट्री को देखते हैं। हमारी पहली एंट्री थी cash account debit to capital account. तो हमें एंट्री पता है, डेबिट भी पता है और क्रेडिट भी पता है। तो आपको सिंपल सा काम करना है। यहाँ पर मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ कि हमारी पहली एंट्री की डेट है 15 अप्रैल 2023। आपको एग्जाम में क्वेश्चन के अंदर डेट बता रखी होगी कि आखिर ये ट्रांजैक्शन कौन सी डेट की है, तो आप उसी डेट के अकॉर्डिंग जर्नल एंट्री पास कर लेना। मैं यहाँ पर अज्यूम करके चल रहा हूँ कि ये एंट्री 15 अप्रैल 2023 की है। तो डेट तो कोई भी हो सकती है, क्वेश्चन में मिल जाए तो जरूर डालनी है, नहीं मिले तो ब्लैंक छोड़ देना। तो हमारी एंट्री इस तरीके से लिखी जाएगी पर्टिकुलर्स के अंदर, cash account debit to capital account, entry आपको पता है। अब अमाउंट की बात करूं तो आप डेबिट वाले कॉलम में डेबिट के अमाउंट लिख दोगे और क्रेडिट वाले कॉलम में क्रेडिट के अमाउंट लिख दोगे। तो हमारी एंट्री रिकॉर्ड हो गई। तो इस तरीके से आपको अपनी जर्नल एंट्रीज को फॉर्मेट के अंदर रिकॉर्ड करना है। तो एग्जाम में आपको ये फॉर्मेट बना के आना है। अगर आप सिर्फ जर्नल एंट्री पास करके आते हो तो हो सकता है आपके कुछ नंबर कट जाएं, तो इससे अच्छा है पूरा का पूरा फॉर्मेट बना के आ जाओ, इसमें कोई ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है। डेट लिखोगे, पर्टिकुलर लिखोगे, एलएफ लिखोगे। एलएफ का मतलब होता है लेजर फोलियो। जब हम आगे लेजर बनाएंगे तो वहां पर लेजर के पेज नंबर होते हैं, तो कौन सा पेज नंबर होगा जिस पेज नंबर पर हमारी इस एंट्री का लेजर बना होगा वो पेज नंबर हम यहाँ पर इस एलएफ वाले कॉलम में लिखते हैं। आपको एग्जाम के लिए एलएफ के कॉलम का इस्तेमाल करने की कोई भी जरूरत नहीं है। एग्जाम के अंदर लेजर में कोई भी हम पेज नंबर नहीं लिखते, ये तो प्रैक्टिकल काम होता है। जब प्रैक्टिकली अकाउंटिंग करी जाती है तो वहां पर लेजर नंबर लिखा जाता है। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, एलएफ वाले कॉलम को खाली छोड़ देना है। तो आपकी पहली एंट्री रिकॉर्ड हो गई। उसके बाद अगर मैं दूसरी एंट्री की बात करूं तो ये भी हमारी सेम डेट पर थी। दूसरी एंट्री थी हमारी चेक वाली। मोहन ने बिजनेस के अंदर 5 लाख का चेक दिया था, तो हमारी एंट्री थी bank account debit to capital account. इसको हम वहां पर रिकॉर्ड कर देंगे। 15 अप्रैल की सेम डेट की एंट्री है, bank account debit to capital account. Debit में 5 लाख लिख दोगे, क्रेडिट में 5 लाख लिख दोगे, आपकी एंट्री रिकॉर्ड हो गई। अब अगर मैं आगे बढ़ूं, तीसरी एंट्री थी हमारी एडिशनल कैपिटल वाली, इसकी डेट मैंने अज्यूम कर ली 10 मई 2023। तो हमारी एंट्री थी bank account debit to capital account 5 lakh rupees, तो इसको हम यहाँ पर लिख देंगे bank account debit to capital account. बहुत आसान है। नेक्स्ट होगी हमारी एसेट वाली एंट्री। यहाँ पर मोहन ने बिजनेस को मशीन दी थी एज अ कैपिटल, तो हमारी एंट्री थी machine account debit to capital account. इसकी डेट मैंने 25 मई अज्यूम कर ली, तो 25 मई को machine account debit to capital account कर देंगे 15 लाख रुपीस। तो ये एसेट वाली एंट्री भी हो गई। अब लास्ट है हमारी जिसके अंदर हमने कैश अकाउंट डेबिट करा था, बिल्डिंग अकाउंट डेबिट करा था, मशीनरी अकाउंट डेबिट करा है और स्टॉक अकाउंट डेबिट करा है और क्रेडिट में लिखा है कैपिटल अकाउंट। इसकी डेट मैंने अज्यूम, इसको सही कर लेना, यहाँ पर 10 में नहीं आ सकती क्योंकि हमने पीछे 25 में अज्यूम करी थी। और हमारी जर्नल एंट्रीज जो है हमेशा डेट वाइज होती है, जिसको हम बोलते हैं हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। अगर आप डेट वाइज जर्नल एंट्री करते हो तो उसको अकाउंटिंग के टर्म में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बोला जाता है। तो जब हम 25 मई की एंट्री रिकॉर्ड कर चुके हैं तो आगे इसकी अगली डेट की एंट्री रिकॉर्ड होगी। तो यहाँ पर इस 10 मई को 30 मई कर लेना, क्योंकि हम 25 मई की एंट्री करके आ चुके हैं। तो अब इसके आगे तो आगे की डेट की एंट्री रिकॉर्ड होगी। तो 30 मई को आप इस एंट्री को रिकॉर्ड करोगे। Cash account debit to building account debit to machine account debit to stock account और क्रेडिट करेंगे हम टू कैपिटल अकाउंट। तो हमारी एंट्री बन गई। अब कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं कि क्या हमें पहले बिना फॉर्मेट वाली एंट्री करनी होगी, उसके बाद हम फॉर्मेट बना के उस एंट्री को फॉर्मेट में डालेंगे? तो नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा मत सोचना। आपको एग्जाम में फॉर्मेट के साथ ही एंट्री करके आनी है। वो तो मैंने आपको पहले एंट्री करना सिखाया था, आपको कोई अलग से एंट्री रिकॉर्ड नहीं करनी। तो आपको एग्जाम में प्रॉपर फॉर्मेट बनाना है, उसके बाद ही एंट्रीज को रिकॉर्ड करना है। तो समझ में आ गया आपको, क्लियर हो गया हमारा कैपिटल वाला पॉइंट। इसके अंदर हमने चारों पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया, कैश को भी देख लिया, बैंक को भी देख लिया, असेट को भी देख लिया और गुड्स को भी देख लिया। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट जो कि है असेट। तो असेट के अंदर भी हम सेम काम करेंगे। असेट से रिलेटेड जितनी भी एंट्रीज होंगी उन सबको एक जगह देख लेंगे। उसी तरीके से हम वन बाय वन अपने सभी पॉइंट्स को उठाएंगे और अपनी सारी एंट्रीज को कंप्लीट कर लेंगे। तो फटाफट जाके अपने सेकंड पॉइंट को देखते हैं जो कि हमारा असेट।